यह बात जानना चाहता घूं के उस खुदा के आउतार पईगंबर आख्री पईगंबर में आप मानते हैं किो मुहमद अंप मुरण मानते हो तो मानता हुँ मैं मुझे मौम्म्मध पैगंबर आफ्ल कि अन्में आपके लिए जिस ब्हूंते हैं तो अजब को फोड़ी रहता है गूरू तो सब कर्या रहता है मजब का सब मजब के लिए गुरू रहता हैं तो मानता ही मैं उसको मैं आपका बहुत बार प्रवचन ट्यूवी पर देख चुका हूँ, बहुत आनन भी आता है, अक्सर आपका जो प्रवचन रहता है, जो हिंदू का आता है, आप वेदों से देते हैं, यानि जो भी वेदों से कमपाइजन करते हैं, लेकिन हमारे जो वेद है, वो आक्सर जो है, वो सोरग, यानि जन्नप तक जादा करके ये करते हैं, लेकिन उसके आगे अगर हिंदू में अगर हम लोग जाएंगे, अगर सही में हिंदू भी नहीं बोलते हम सानातन धर्म कहते हैं, जैसे आपने अभी व्यक्या किया था, ये है, जैसे बाइबल का अपनी इसलम का ये है, कुरान है, तो इसी तरह हमारा भगवत गीता है, और जो भगवान के बारे में जानना है, यानि अल्ला के बारे में जानना है, तो अगर हमारा है तो भागवतम है, तो भागवतम से हम लोग हमारा चलता है सब कुछ, अगर कि है वेद तो हमको स्वर्ख तक जाने के लिए है लेकिन हमारा जो भागवतम है वो अल्ला तक जाने के पोच्छ तक है यानि अल्ला को हम सामने सामने देखके उनकी सेवा करने के लिए है तो जो अभी आपने जो भी सब वोले थे जो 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 आउप दिया था अभी कर रहे थेम आऊरवरत के बारे में माता जी लोगों के बारे में तो आम अमरे घ्गवत गीता में लिखाये किकि आ औरप भ को भगाता है तो उसको मार दीजिए आईसा नहीं है कि अपके इसमें सब में एकء ही जाई आपका प्रवचन मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा कि आपने जो कहा जो लिखा गाया किताब के मुताबित चले तो बहुत आदमी सुकी रहता है बाकी तो मैं और कुछ सवल तो कुछ परसन में पूछना चाहता हूं बाद में मैं आपको मिलके सब्सक्राइब सबके सामन होते हैं खुसान जब मैं हिंदु धर्म के बारे में कहता हूं और वो कहते हैं कि वो सनातन धर्म को मानते हैं और सनातन धर्म में भी आपको शायद यह पता होगा कि सबसे अवल किताब भगवत गीता नहीं है वेद है भगवत गीता सनातन धर्म अगर आप पढ़ेंगे आर तो हरे रामा हरे कृष्णा इसकॉन ठीक है तो इसकॉन का तसक्रा करता हूं मैं गया था एक बर कलकता में और कलकता में तक्रीर थी मेरी उस वक्ष आती है बारिश तो हो गई लेकिन मेरे साथ आने वालते इसकॉन के हेड कलकता के हम लोग दोनों जाते एक वैन में वैनेटी इसमें मेकप रूम या आराम करने के लिए कंडिशन होता है तो मैस कौन के हेड के साथ में बेटा था तो उन्हें वो ही बात कहीं जो आपने कहा हमाले सबसे अवल है भगवत गीता मैंने बहुत ठीक है और कहीं का वेद भी ठीक है तो मैंने पूछा ये भगवत गीता हिंदू धरम में दो किसम की किताब है एक है शूति एक है स्मृति शूति मतलब जो भगवान की भीजिवी किताब वेद और उपनिशत उसने का बिल्कुल सही स्मृति किसे कहते तो उसने कहना का स्मृति कहते तो मैंने पूछा यह रामायनौ महाबारत क्या है तो उसने कहा यह है स्मृति बेशक बिल्कुर सही जवाबता मैं भी ताले बेल मूँ तो मैंने पूछा बिल्कुर सही कहते है उपपर आती है शृति वेदा और उपनिशद स्मृति मतलब दूसरी किताबे मनुस्मिति इतिह मैंने पूचा यह मांबारत क्या इतियास है तो मैंने उसे पूचा गुरु जी ये बात मेरे इल्म के हिसाब से भगवत गीता एक हिस्सा है मांबारत का अट्रा चेप्टर का सही है अरे बिल्कुल सही है अब बहुत इल्म रखते मेला बैशा तो जब भगवत गीता मांबारत का हिस्सा है तो मां बारस स्मिति है के शुति है भेले शुप बेले शुति है वोला निक्राद Servin पर कह लिजिए भी रखेस कारे बहुत है एवले हाँ आपके पास दिल्म है ला इसले आप जानते है हम लोग को कहते है भकवत गीता उच्छी है लेकिन सयह कहते हैं यह भगवध गीता बेद का नी सोड़े दिए लिके वेद उपर है उबहएँ किताब है भगवध गीता इनसान की लिखी है किसके दर यह सकॉलर पकेट है आप के मिली कहीं है लेकिन आप आम आदमी हैं आप शायद ये पेचिदा चीदे को जानते नहीं हम तालीब इल में मैं स्कॉलर नहीं हूँ तालीब इल्मू तकाइब मजहिब का तो मैं कहो होगा अगर वेद और भगवत गीता में किसकी बात मानें ने थे खूतिए और ना संदे की बदल का आपके संग से कि आप अपनी किताब लोगों में आम करो हिंदूों में आम करो वेद लेकिन हिंदू दर्म में सरिफ ब्रहम्मन भी वेद को पढ़ सकता है शत्रिया नहीं पढ़ सकता है क्यों बाकी लोग नहीं पढ़ सकते वेच व्यार शूद्रा ने बढ़ सकता है क्यों हमारे मदब में उच निच नहीं है काला या सफेद, अमीर या गरीब, राजा या फकीर, पुरान बढ़ सकता है नमास के लिए जब उस किश्वर की हम अबादत करते है जब खड़े होते नमास के लिए कंदे ते कंदा मिला के करते है चाया वो फकीर या अमीर या गरीब, फकीर या राजा साथ में खड़ा है तो कंदे ते कंदे मिला के खड़ा होता है और आप याँ जिखेंगे और मैं अलप्धुलिल्व, कई बार साओे रेबा गया हूँ और किंग अब्दुल्ला की दावत बहर भी गया हूँ माशालो मैं उनकी सिक्यरिडी रहती है तब सीक्यरिडी हड़ जा दिय आ आप साथ में तो साथ में अलम्दलिल्ला, राजा या फखीर, अमीर या गरीब, काला या सफेद, यक्सा है तो मैं ये कहना चाहता हूँ, अब बिल्कु सही कह रहे थे कि वेद स्वर्क की बात करता है, लेकिन खुदा की बात भी करता है भगवद गीता में भी स्वर्क की बात लिखा है, खुदा का भी लिखा है आप बोले अल्ला के करीब आने के लिए भगवद गीता सही है बराबर, दिया यह नहीं कही रहूँ कि वेदों में नहीं कहा है, वेदों में बहुत आकरी-ाकरी में आता है लेकिन जो भगवद गीता जो है, वो डायरेक्ट भगवान हुआ अचा है, यानि आल्ला ने कहा हुआ है तो इसके लिए अभी वेद तो संस्कृत में है, वो पढ़ नहीं सकते है लेकिन जो भगवद गीता है, बहुत सारी इसमें ट्रांसलेशन हो गए लिए और जो भगवद गीता है, बहुत सारे आदमी ने, यानि लिखी हुए, गरेबन 200-300 लोगों ने लिखी है, आपने अपने इसमें से बिल्कुल सही कहा लेकिन इस कौन का जो गीता है, भगवद गीता है, वो गुरु परमपरा में है वो भी आदमी है आज इट इज लिखा हुआ है, यानि वो परमपरा में आगर गया तो कृष्ण तक गया है, जिसने जो कहा है, आज इट इज है, इसके लिए उसका लिखा हुआ है, आज इट इज भगवद गीता आपके वामी प्रभु पधा, बराबर, येस, बराबर वामी प्रभु पधा, इनसानी थे ना, इनसानी थे न, मैं किदर न बोल रहा हूँ ये हमारा कुरान जो है ना, डायरेक्ट अल्ला की तरफ से, नाम हमास अल्ला सलम्म ने लिखा है, हम लोग ने, ये कुरान जो है, डायरेक्ट अल्ला की नादिल, यू बहू, इस ने, इतने भी जिगर मजाइब की किताब है, जैसे वक जाने लगे बदलते गे, आप पुना में हू बहो वही है, एक लख की बात दूर रही, आ की मातरा, ई की मातरा जबर जेर, पेश वो भी फरक नहीं है, फत्ता दम्मा कसरा में भी फरक नहीं है, औरीजनल कुरान में तो फत्ता दम्मा कसरा थाने, लेकिन आज जब हम पढ़ते हैं, माशाल्ला, तुम ये क कहना चाहता हूं जितनी खिताबे पहले आए आज भी आप बिल्कुल सही कहते भगवत गीता वेत का निचोड़े लेकिन जब निचोड़ होता है वह असली फल से वंटडिक करें तो फल और एहमें मैं बिल्कुल मानता हूं स्वामी पगुपता मानते हैं कि भगवत गीता क्य नमबर साथ श्लोका नमबर बीस में जो कोई दुनियादारी के पीछे भागता है वो गलत खुदाओं के पीछे भागता है आपकी भगवत गीता में लेकर आए दिटिस में और उसका प्रिफेस पड़े ही उसमें लिखा है कि ये जो वेद है वो गाई है बोस्ते गाई है और क्रिफेस क्या है दूद निकालने वारा इंसान और दूद क्या है भगवत गीता है सही कह रहा हूं कि ने प्रिफेस में लिखे ले कौन कहता है आपके स्वामी प्रभू पदा मुझे उसका टांस्टेशन पसंद दे अक्सर हमारे हमाँ भी माहिशालला पचास से हुआ है उसके अंदर भी वो निचोड़े वेत का निचोड़े लिकिन निचोड़ मतलब ने कि असल फल को गाई को छोड़ देंगे गाई चले जाएंगी तो दूद क्या करेंगे आप गाई रहेंगे तो दूद्ध मिलते रहेंगा ना दूद्ध को लेंगे गाई को मार देंगे दूद्ध आपके खतम हो जाएगा भै गाई को जिन्दा रखो रोज दूद्ध लो बराबर के ने दूद्रे बच्चे पैदा गरेंगे गाई लेकिन तो गाई को मत छोड़िये इ बश्त नमब साथ से नाट में यह धर्मस किया अन्य युग युग में जब भी परेशानी आएंगी इस धर्ती पे तो मैं एक ग्रूप हासल करूँगा आउतार आउतार की सही मानिया आपको मिलेंगा वेश से उसमें पता चलते हैं जिसम कहते हैं पैगंबर आखरी पैगंब को का? आमेदिक खीटा का, आपने जो बाताएं कलक गामानी आने व्ला है आचुका है और उसमें लिखा था कलक गया भी आउतार की मा के नाम क्या है सुमति, सुमती के मानी अमन, अर्भी में कहते हैं आमिना महम्मस صلی اللہ علیہ وسلم के वालदा का नाम ता आमिन उसमें लिखा है कलकिया उतार चैप्टर नमबर अभी हवाला भी दे रहा हूं मैं टाइम मिल रहा है ना कलकिया उतार चैप्टर नमबर दो वर्फ नमबर पांच श्लोक नमबर पांच साथ, नौ, ग्यारा, पंद्रा इसमें लिखा है कि उसके वालिद का नाम है विश्नु यास विश्नु यास मतलब खुदा का बंदा अरिभी में तर्जमा करेंगा अब्दुल्ला मुम्मस صلی اللہ علाव सल्म के वालिद का नाम ता अब्दुल्ला उसमें लिखा है वो इसी जगा में पैदा होंगे जो अमन की जगा है हम मानते हैं मक्का एक अमन की जगा है उसमें लिखा है कि वो उस फैमिली में पैदा होंगे जो उस इलाके के अमीर होंगे हम जानते हैं कि खुरेश के फैमिली में पैदा होई ते हम में दिकर क्या हूं? चार करीब दोस मुम्मद स्लल्लाव सल्म के थे, जो हज़रत अबुबकर, हज़रत अमर, हज़रत अस्मान, हज़रत अली, मैं लाभी फिल्युद्धे मौल, अल्ला ताला की रह्मा सब पे हो, किसके बार में दिकर करें? उनको सबसे पहली जो वही वो आएंगी एक गार के अंदर, हम जानते हैं मौल, सबसे पहली वईयाए गार ही फिर वो करेंगे हिजरत, नौत के तरफ फिर से वापिस आएंगे, मौम्मद स्लल्लाव सुन हिजरत की मदिना जो नौत के अपर फिर से वापिस है, मैं तो एगंटा सिर्फ तसकिरा कर सकता में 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 मat ко में में कि बात पर आमल ना करता वाल की बेज़ती करता हूं वालत की बाते में मानता हूं वालत की बातने मानता तो क्या पाइदा आप समझ रहा हूं मैं लेकिन आपने कुछ पहले ही अभी 10-15 मिट पहले ही आपने कहा था कि जो भी है कुरान है वेद है और बाइबल है कि जो जो उसमें लिखा हुआ है खुदा ने उसके उपर आमल करना चाहिए तो मैं आपने इससे आमल करता ही हूँ मानता तो हूँ है खुदा ये कि ये करके वो तो मानता ही है बिल्कुछ नहीं बोल रहा कि आपके लिए कोई खुदा आलग है मेरे लिए कोई आलग है या इससे के लिए कुछ आलग है आप सनातन धर्म के हैं मैं जानता हूँ सनातन धर्म में एक खुदा को मानते हैं वो मा भी स्टेज में आप पास कर चुके एक ख़डा में मानते बिलकुल सहीं मिंये बात जानना चाहता हूं के उस कि missing कहने के आउतार पाइगंबर आक्री पाइगंबर में मानते हैं क्यामहभी मेरा सवाल हूं अ मोहमद पईगंबर को आप मानते कि वह आखरी पईगंबर थे कर नहीं मानते हैं तो मानता हूं मुझा मालमें ओम्मिध पेकंबर आखरी मौमिद शाहुं मानता ही हमम्मदंगा की में आप के लिए इंसको मानता है बिल्कुल से लेकिन ये कहना कि सब मजब यकसा है हूब हूँ यकसानियत है इसलिए मैंने का यकसानियत पर अमल करो आप बोलेंगे मैं सब हिंदु चीज़ पर अमल करूं का कई हिंदू जाते बुद परस्ति करने के लिए आप ने करते अच्छी बात है अपको अब आदे इंत्यान में सफलता पा गए है अभी ये पुछता हूँ मैं जिसा आपने का आप अगर मुहम्मद से अपने मन से खुदा की बात तो आखरी पेगाम में पर अमल करना जरूरी है अगर मैं कहता हूँ मानता हूँ लेकिन अमल ने करते तो कोई फाइदा ने तो य यह हुता है कि अपने मन से खुदा की बात तो आखरी पेगाम में पर आखरी पेगाम में मानना जरूरी है पिर ही आप सही तरीके से मधब को पैचान सकेंगे नहीं तुछ बोलने का आपको मुझे यह कहनत है तो आभी आप बोल रहे हैं आमल करना चाहिए आमल करना चाहिए तो मैं मौमिन बनने का पूरा कोशिश किया क्योंकि मैं मौमिन का क्या रहता है वो तीन चार इसमें सुन चुका हूँ मौमिन का क्या रहता है मौमिन का जो बता है था ना जो रिजन जो कै जो भी यादे बोल दीजे, नो प्रप्लम, जो कमीये में पुरी कर लूँगा, नहीं, नहीं, जान दीजे, आप दूसरे को भी कोच्चन पूछना है, तो मैं आपको परस्नली मिलता हूँ, बाद में पीछे, बाद में मिलेंगे स्टेज के बाद, इंशालला, ठीक है, आरे क्ञ़श नही कि पॉष्लम, हुष्लम, हुष्लम झाल झाल